क्या सल्मान खान ने एलविश आदव को कुत्ता बोल दिया हुआ ये कि जब जिया शंकर ने एलविश भाई को साबुन का पानी पिलाया तब जिया शंकर की क्लास लेते हुए सल्मान भाई ने उससे ये पुछा कि क्या आपने कभी कुट्टे को साबुन का पानी पिलाया है तब लोगों को ऐसा लगा कि सल्लू भाई एलविश रादव को किसी एनिमल से कंपेर कर रहे हैं बल्कि सल्लू भाई का मतलब था कि जब आप किसी एनिमल के साथ ऐसा करने की नहीं सोच सकते तो आपने किसी इनसान के साथ ऐसा कैसे कर दिया और याद यहाँ हम सब सोचते थे कि बिग बॉस में रहने वाले लोग एकदब मौच से जिन्रगी जीते हैं लेकिन यहाँ तो साला बिग बॉस लोगों को रोटियां तक गिन गिन के खेला रहा है देख लो भी टाइम बाग कुछ पता नहीं होता है जो लोग पहले अपनी मनमर्जी का खाते थे आज बही लोग बिग बॉस के घर में एक एक पराठी के लिए लड़ रहे हैं तो मैं पुनीत सूपरशार से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा भाई बाहर गरीबों में खाना बाद में बाटना पहले बिग बॉस के घर में दो चार पेटी भर के पराठे बेज़ दो अच्छा खेर आप लोग कमेंट करके बताओ कि आप किसे सपोर्ट कर रहे हो पुकरा इंसान या फिर एलवी स्याद हो